पंतप्रदान नरिंद्र मोधी के लॉकडाउन के घोशना के बाद शहर की पुलीस आई एक्शन में कोरोना जैसे संकट से नीपटने के लिए केंद्रा और राज्यसरकार ने जनता के स्वास्थ के लिए लॉकडाउन के घोशना करने के बाद जनता नहीं सुदर रही है घर में रहने का आववान करने के बावजूद भी लोग रोड़ पर दिखाई दे रही थे मुख्यमंत्री उद्धो ठाकरे रोज जनता से अपिल कर रहे है मगर जनता है कि मानती ही नहीं आखिरकार मंगलवार को पंतप्रदान मोधी इन्होंने कड़ा कदम उठाया मोधी ने पूरे भारत में 21 दिन के लिए लोग डाउन के घोशना कर दी मोधी के घोशना के बाद शेहर की पुलिस एक्शन में आ गए बुद्भार को अजनी पुलिस थाना क्षेत्र में पुलिस ने नाका बंदी कर कड़े कदम उठा रहे है आने वाले सभी की जाच कर रही है उसके बाद ही छोड़ा जा रहा है जो भी बेवजर रोड पर घुमते नजर आ रहे है उसे पुलिस के एक्शन मोर का सामना करना पड़ रहा है हम भी जनता से अपिल करते हैं कि घर से ना निकले देश पराय संकट में सरकार का साथ दे देश के प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी इन्होंने फिर से एक बार लोगों को ये बता दिया है कि अब 21 दीन का लॉकडाउन हो चुका है जिसके चलते लोग घर से बाहर न निकले अब हम आपको पूरा शहर का एक गस्त करते हुए क्या हुआ है ये बताने जाएंगे कि आप देख सकते हैं कि यहां पे पुलीस बड़ी संक्या में मौझूद है आने जाने वालों की जाच कर रहे है कल तक के की टंकी हो लोगों में जो पानी के लिए जो बड़े बड़े टैंकर हो भी पहुंचा जा रहे है इदर पेट्रोल पंप पूरी तरह से खुला हुआ दिख रहा है इक का दुक्का वहान भी आ रहे है पुलीस की मोबाइल भ्यान और दूब पईया पे भी पुलीस सब तरफ पहनी नजर रखे हुए है और आज जिस प्रकार से आप देख सकते कि यहां पे कुछ वहानों की कतारे लग चुकी है और सब को यह पुछा जा रहा ह जो क्या नी जो और कोई हर कोई अपने कामकास से जा रहा है ऐसे में देख सकते आप के यहां पे पुलीस तयार है अब संचार बंदी तो लागू होगे लॉक्डाउन जो हो चुका है लोग उसका पालन करते वे नजर आ रहे हैं 14 अप्रेल तक कि यह कारवा इसी प्रकार का चलने वाला है जिस प्रकार से देश के प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी जी ने ये कहा है कि कोई भी अपने घर से ना निकले और जा खान पान की चीजे जो है वो भी आसानी से मिल जाएंगी मगर आप शार के लोग है कि जहां ग्रोसरी याने किराना की दुकान है या सबजी कि दुकाने लोग भीड़ार कर रहे है वो भीड़ार कम होना बहुत जरूरी है बाकी देखा जाए तो काफी अच्छा पुलीस का कामकात और संचार बंदी को लोग पूरी तरह से सहयोग करते हुए नजर आ रहे है कैमेरा परसंट राशकुमार महुर के साथ अभी शिक पांसी के रिपोर्ट इन बीस एन न्यूस नाकपूर